जब आकाशना अपने के लिए भगवान विष्टू ने अपना पैर उठाया था स्वयंग ब्रह्माजी ने उनका बिशाल पैर उभोकर पूरा जल एक कमंडल में एकत्रित कर लिया था उसी पवित्र जल को गंगा का नाम दिया गया और उसी कारण वर्ष गंगा को ब्रह्माजी का पूत्री भी कहा जाता है एहीं पर समाप्त होता है गंगा की जनम की कर्था अब शुरू होता है माग गंगा की धर्दी का जात्रा की कर्था नमस्कार दोस्तों वाईज़कार माईटलोजी वीडियो पे चर्चे का इस एपिसोड में हम चर्चे करने वाले मागंगा की धर्ती का जास्ता ठिकर था नमस्कार दोस्तों दूस्तो वाईजे का एल मैटोलोजी वीडियो पे चर्चे का, इस एपीसोड में हम चर्चा करने वाले हैं, मांगंगा की धर्ती का जात्ता के कथा, और मैं हूँ आपका वाईजे आई थे, महादेफ का नाम लेके शुरू करते हैं, गंगा की जनम के करता, अब शुरू होता माल गंगा की धर्थी का जात्ता की कथा। रगुकल में बहुत इत्पताफशाली राजाओं ने जनम लिया। उन्हीं में से एक है राजा सागर्व। उस समय राजा महाराजा अपने समराजय का विफ्तार के लिए अर्शमें की यग्व करते थे। इसमें एक घोड़ा छोड गोड़ा को रुका तो उसे यग्व करने वाले राजा के साथ जुद करना पड़ता था। ऐसे ही एक जग्व कर रहे थे राजा तागर और अशमें वियग्व का घोड़ा भी छोड़ा गया था। तब देवराज इंद्र का ये डर था कि अशमें वियग्व का घोड़ा अ यद्ग का घुड़ा कपिल मुनी के आश्रम में बांग दिया। कपिल मुनी उस समय ज्यान यूद्रा में थे। जब रादर साकर को पता चला, उनका यद्ग का घुड़ा किसी ने रोक लिया। तब उन्होंने क्रोधित होके अपने साथ हज़ार पत्रों को आदेश दिया देखने के लिए किसने उस दूरे का रास्ता रोका। काफी समय ज्यान के बाद कपिल मुनी का आश्रम में बुड़ा मिल गेंगे। और वो सब युद्ध करने का मकसक से आश्रम में गुच गे। आश्रम में हलसिन सुनकर कपिल मुनी का आख पुली तब राजा सागर के पुत्रों पुड़ा रोकने का जूटी लांजन उपर लगाने लगी। ये सुनकर कपिल मुनी क्रोधित होकर अगनी से राजा सागर के सभी पुत्रों को भसम कर दिया। उसके बाद ये सभी पुत माँ को शांते दिलाएंगे और ये तभी संभव था जब पूरवजी के अक्तियों को घंगा की पानी में शुत किया जाए या बिसर्जित किया जाए राजा भगिरत ने भगवान विष्णु के गठर तक किये कहीं सालों के तब के बाद भगवान विष्णु उनको दर्शन दिये तब भगिरत ने स्वर्ग में रहने वाले गंगा का धर्थी पर लाने के प्रात्थना की पर गंगा बड़ी ये उक्रशभाब की थी और वो बड़ी मुश्किल से धर्थी पर आने के लिए राजी है लेकिन और एक समस्ता थी गंगा का बेक इतना जादा था अगर गंगा अपनी बेक बर स्वर्ग से धर्थी पर आती तो धर्थी पाताल में समा जाती और चारो तरफ तूफान आ जाता था तब भगवान गिष्टु ने शिवजी से पाट्थना की वो गंगा को अपनी जटा में बान सर उसे अपनी बश्च में कर ले अन्यथा धर्थी का गंगा को अपनी जटा में बांद लिये और अपनी जटा से एक पतली धार के रूप में पित्वी पर जाने दिया और इसी तरह गंगा पित्वी पर अप्तारिक हुई और वही धारा भगिरत के पीछे पीछे गंगा सागर पुत्रों का उध्धार हुआ शिवके स कर से और भी पावन बन गई पृत्वी बासी के लिए बहुती सद्धा का केंद बन गई बन गा कुरानों के अनुसार स्वर्ग में गंगा को मंदाक्मी और पाताल में भगिरती कहते हैं आप अपको बताते हैं गंगा नरे से जुड़ी कुछ अंकही बातों के बारे में हम सभी जानते हैं धरती में गंगा का यात्रा सुरू होता है गोमुख से परन्तु एक नई रिसर्च के अनुसार गंगा का पानी मां सरुवर से आता है और ये भी सोचने बनी बात है, रिसर्च के अनुसार गोमुक का पानी और मांधरुवर का पानी का एलिमेंट एक ही है, पर दोनों के बीच कई सो किलोमेटर का अंतर है, इसी को परवात्मा का लीला कहते हैं, दोस्तों इस कथा को यहीं समाप्त करते हैं, भगवान शेप की ज कमन करते रहें, और हम ऐसे वीडियो आपके लिए लाते रहें भी, तो आज का सफर यही तक, आपका वायजे आई भी लोटेगा, गनेश की जनम कथा के साथ, हर हर महादेव